नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल इनके जे क्रियसंस पर आपका स्वागत है दादी नानी की बताई हुई बहुत ही कमाल के नुष्खे अक्सर रसोई में असवधानी से काम करने पर हाथ बहुत जल जाते हैं तो जैतून का तेल लगाने से अराम मिलता है सुभा के समय भीगे हुए चने खाने से वजन तेजी से बढ़ता है साथ ही मसल्स भी मजबूत होते हैं हर रोज बाल धोने वाले इंसान के बालों के गिरने की प्रोब्लिम ज़्यादा हो जाती है गाय से चुगों को भगाना चाहते हैं तो कमरे के हर कोने कोने में कपूर रख दे अगर पेट की कोई बीमारी भी हो तो गाय में मसूर की दाल ज़्यादा खाय करे लहसून की कली कटी हुई या साबूत इन्हें फ्रीज में नहीं रखना चाहिए इससे लहसून नरम होकर अंकूरित होने लगते हैं और इसका स्वात कम हो जाता है और जो लहसून का लवकाड़ी गुण होता है वो भी खत्म होने लगता है आम का सेवन करने के बाद कभी भी हर इमीज का सेवन नहीं करना चाहिए जंक फूट खाने से कम उम्र में ही डाइबिटी जोने का खत्रा बढ़ जाता है फैटी लीवर के मरीजों को दूद नहीं पीना चाहिए रात को अंधेरे में सोने से रिप्रेशन का खत्रा कम रहता है जब छीके आने लगे तो सर को जुका ले या दास अच्छी हो जाएगी जीन औरतों की त्वचा रुखी और खुस्क होती है उन्हें नस्पाती का सेवन करना चाहिए अगर केला खाने से आपको कब्ज की प्रब्लेम होती है तो केला खाते समय उस पर थोड़ा सा काला नमक डालने से इससे कब्ज की समस्या नहीं होगी फ्रीज में ब्रेट को रखने से बचना चाहिए खूले में समाने तापमान में रखने पर ब्रेट अधिक समय तक चल जाती है लेकिन फ्रीज में इसके जल्दी खराब होने का खत्रा रहता है बुखार कम नहीं हो रहा है तो फौरण चावल का उबला हुआ पानी पी ले फायदा मिलेगा दही में चीनी मिला कर खाने से पिट दर्द में आराब मिलता है जो महिलाएं अपने बाल बांध कर रखती हैं उनके दिमाग को ताकत मिलती है और साथ ही इससे बाल गिरने की समस्या भी नहीं होती है जीन लोगों का वजन न बढ़ रहा हो वहरो जाना काजुक है इससे वजन बढ़ने लगेगी रात और दोपहर के खाने के बाद एक कली लहसुन की खाले वजन तेजी से कम हो जाएगा दीन के वक्त पानी न इस्तिमाल करने से खोट काले पड़ जाते हैं अमरूत के सेवन से सुस्ती और डिप्रेशन कम होता है कोई भी खटी चीज खाने के बाद पानी पीने से सूजा ना सकती है सुबह उठते ही मोबाइल यूज करने से सिर्धर्द की समस्या होती है ज्यादा चावल खाने से डाइबेटिज की समस्या होने लगती है नमबर पचीज, दही के उपर वाला पानी लीवर को साफ करता है, तो दीन में एकलस जरूर पियें, नमबर छब्विस, रोज कुछ समय तक नाकुन रगणने से ब्लड सर्कुलेशन बहतर होता है और इससे बाल जढ़ना भी बंद हो जाते हैं, नमबर 27, रात का भोजन करने के तुरत बात सोना नहीं चाहिए, भोजन करने की थोड़ी देर बाद आपको कुछ देर वाग चरूर करने चाहिए, इससे भोजन असानी से पच जाता है और इससे सरीर का वजन भी नियंतित रहता है, नमबर 28, अध्रक वाला पानी पीने से बदन में जमा हुआ खुण चलने लगता है, नमबर 29, जो ज्यादा चलता है उसे दिल की विमारी नहीं होती है, नमबर 30, दातों से नाखुन ना काटे, इससे की टाडू सरीर के अंदर चले जाते हैं और नजर भी कमजोड होती है, नमबर 31, ज्यादा चाहे का सेवन करने से दातों के एनिमल्स पर बहुत बुरा असर पड़ता है, नमबर 31, कच्ची मूल्ली खाने से दिमाग तेज होता है, नमबर 33, ज्यादा कफ होने पर केला और सातूत खाना फायदेमंद है, नमबर 34, लंबे समय तक लगतार जूक कर टीवी देखने से रीट की हड़ी और गर्दन से जूड़ी समस्याएं हो सकती है, नमबर 35, ज्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी ही मोटापे का सिकार हो जाते हैं, नमबर 36, रोज बून खाने से चेहरे पर आए हुए काले दाख और पिमपस दूर होने लगते हैं, नमबर 37, एक चमच दाल चीनी का कूल उपयोग दीन घर में किसी वी रूप में करने पर आप निरोगी रहेंगे, नमबर 38, इस्तिरियों के मासिक धर्म की खराबी में पूदीने की पत्ती की चाय बना कर पेने से ला मिलता है, नमबर 49, जो रोजाना सुबह के वाक्त एक टमाटर खा लेता है, उसके बाल कभी सफेद नहीं होते हैं, नमबर 40, आधे सर के दर्द में अंगूर का जूस जादा से जादा इस्तिमाल करें, दर्द कम हो जाएगा, नमबर 41, अगर तीखा खाने के बाद आपको पेट में जलन होने रखती है, तो आप ठंडा दूद का सेवन कर सकते हैं, यह पेट में बनने वाले एसीट को सांथ करता है, जिससे पेट की जलन में राहत मिलती है, नमबर 42, दूद में इलाजी डाल कर पीने से सरीर की ठकावट दूर होती है, नमबर 43, खाने में रुजाना दही का सेवन जलू करें, इससे इरिन इंफेक्षन नहीं होता है, नमबर 44, नहाने से पहले आपको पेजाब आ जाए, तो यह पेट की कमजोडी होनी की निसानी है नमबर 45, खाना खाते समय खाने को सुगना नहीं चाहिए, इससे बधजमी होती है, नमबर 46, टमाटर का सूप पीने से वजन कम होता है और यह आँखों और त्वचा के लिए बहुत फैदेमंद होता है, नमबर 47, अपनी डाइट में पूदीने वाली चटनी जरूर सामिल क करें, इसके इस्तिमाल से ठकावट महसूस नहीं होती है, नमबर 48, साम के स्नैक्स में मखाना खाने से आपके सरीर में कबज और लंबे समय तक बढ़ने के कारण होने वाली पेट की बीमारियों को कम करने में मदद मिलती है और यह एनरजी बुष्टर भी होता है, नमबर 49, बार बर पिसाब जाने की विमारी में भूने हुए चने का सेवन करना चाहिए, नमबर 50, रात की बचीवी रोटी में फाइवर अधिक मात्रा में होता है, पासी रोटी को सुबा दूद के साथ खाने से अपच, कैस, एसिडीटी और पेट की कई विमारियों से भी राहत मिल होती है, नमबर 51, रोजाना सुबा उठते ही कंगी करने से आपके बाल मजबूत होते हैं, नमबर 52, रात को नाभी में तेल डालने से खोट नहीं फटते हैं और इससे स्वास भी ठीक राता है, नमबर तिरपल, अपने खाने में अध्रक, लहसून, दालचीनी, काले मिर्च जैसे मसाले को जरूर सामिल करें, यह सरी की इमिनिटी बढ़ाने का काम करते हैं, नमबर 54, अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, तो आलू उबाल कर खाएं, नमबर 55, हात पाओ काले रंग के हो, तो उठनी का दूद लगाएं, सफेद हो जाएंगे, नमबर 56, ए आपकी एनरजी को बढ़ाएगा, नमबर 58, ज्यादा देर तक ना सोया करें, ज्यादा निंद अस्तास को कमजोड करती है, नमबर 69, हफते में एक बार पानी में थोड़ी सी हल्दी मिला कर पीने से पेट साफ रहता है, नमबर 60, पेट भर कर खाना ना खाया करें, इससे पे बीमारी हो सकती है, और खाना जल्दी हजम नहीं होता है, और यह मोटापे का कारण भी बन सकता है, खाना हमेशा आराम से और चबा कर खाना चाहिए, नमबर 63, उबले हुए चालों को फ्रीज में रखकर कई दीनों तक इस्तिमाल नहीं करना चाहिए, इससे पेट खराब हो साथ अन्य कई बीमारिया हो सकती है, नमबर 64, जीन लोगों को प्लेट प्रेसर कम होनी की समस्या रहती है, वे रोजानक हजूर खाया करे, यह बहुत ही फैदेमंद होता है, नमबर 65, यदि आप टोईलेट जाते समय अपने दातों को दबा के रखते हैं, तो इससे दात मज बूत रहेंगे और आपको कभी भी लकवा जैसी समस्या नहीं होगी, नमबर 64, बालों की लंबाई बठाने के लिए नारियल के तेल में आउना पाडर मिलाकर बालों की जड़ों में मसाज करने से बालों की लंबाई दोगूनी तेजी से बढ़ते हैं, दोस्तों, आपको य वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें, धन्यवाद दोस्तों